सभी शूटिंग बॉल परिवार को राम राम। राम राम सारे भाइयों को। सबसे पहले तो मैं अपने जीते भाई अंकित भाई को धन्यवाद कहना चाहूँगा। रोहित यादव जी राम राम भाई, कैसे हो रोहित भाई? कि जिन्होंने मुझे अपने साथियों से, खिलाड़ी भाइयों से रूबरू होने का मौका दिया। आजकल जो ये लाइव की मुहिम चली हुई है, बहुत ही अच्छा कार्य है हमारे मोहित छोटे भाई रुड़की से, उनके माध्यम से भी पहले मैं अपने भाइयों से रूबरू हो चुका हूँ। और रोहित भाई खेल चल रहा है भाई, बढ़िया है, हम भी आपको देख के और अच्छे हो गए हैं। <laughs> एक बार आवाज़ तो अच्छी आ रही है ना? कोई भाई बताओ जरा एक बार। गजन सिंह मोठिया जी राम राम भाई, राम राम जी। रोहित भाई बहुत बहुत धन्यवाद। विक्रांत मलिक भाई कैसे हो? राम राम भाई। और घर परिवार में कैसे हैं विक्रांत भाई? रोहित भाई बहुत बहुत धन्यवाद।
चलो शुरुआत करते हैं, जुड़ते रहेंगे जैसा भी जिसको मौका लगता रहेगा। पिछली बार कुछ लोगों की शिकायतें रह गई थी हमारे भाइयों के। रमेश शर्मा जी, भाई साहब राम राम। <laughs> अरे ये तो शर्मा जी आप लोगों का प्यार आशीर्वाद है जी, ये बना रहेगा तो जी लाइव की लाइव मिलेंगे। अनिल कुमार ढाना जी थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। <clears throat> अच्छा, आप लोग सभी देख रहे होंगे कि एक जब से लाइव का जो चला है, इसमें एक चीज देखिए, एक दूसरे की बुराई करने पे लगे हुए हैं बहुत ज्यादा। उस फेडरेशन ने ये किया, उसने ये किया, आपने क्या किया, उसने क्या किया, ये बहुत ज़्यादा मैं काफ़ी टाइम से मैं सुनता आ रहा हूँ। ये फेडरेशन ने इसने ये कर दिया, उसने केस कर दिया, ये हो गया। हमारे बहुत सारे खिलाड़ी भाई हैं जो भी इस बात का सॉरी <coughs> तेरी सॉरी कह रहे हैं कि जी फेडरेशन का कुछ नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। तो <coughs> सॉरी यार, छींकें आ रही है पता नहीं कैसे। <coughs> तो मैं एक चीज, अनिल भाई राम राम, भाई राम राम, मैं एक चीज समझाना चाहता हूं आप लोगों को, और आपसे मैं राय भी लेना चाहता हूं, और आप इस बात का जवाब भी देंगे। दलवीर भाई कैसे हो भाई साहब? बढ़िया, राम राम जी। अजी हम हाथ जोड़ लेंगे भाई साहब, कैसी बात कर रहे हो। मुझे एक चीज बताइए, आपने भी सुना है शर्मा जी, आप भी उस दिन डिस्कस कर रहे थे कि भाई उस फेडरेशन ने ये किया, इसने ये किया। मेरी तो एक ही समस्या है, एक ही बात है, एक ही सुझाव है। जीते भाई राम राम, भाई राम राम, कैसे हो भाई साहब? तो जिसका जो काम है वो तो करेगा ही, चाहे मैं हूं, चाहे आप हो, चाहे कोई और है। लेकिन हम लोग एक दूसरे की बुराई ना करके एक काम भी तो कर सकते हैं, मदद भी तो कर सकते हैं एक दूसरे की। गौरव भाई कैसे हो भाई साहब? ठीक है, आप बताओ कैसे हो? तो हमेशा ये बोल रहे हैं उस आज तक ये नहीं हो पाया। कुछ खिलाड़ियों के मुझे भी फोन आते हैं, कॉल्स आते हैं, बात होती है कि ये खेल कभी राष्ट्रीय लेवल पे नहीं जा सकता। ये यार एक बात बताओ, हम कोशिश भी ना करें, ये बताओ, वो चीज़ तो गलत है कि हम कोशिश भी ना करें। मैंने ये चीज़ भी सुनी है कि इस खेल में कुछ नहीं है। अनिल कुमार जी कोरोना <laughs> अरे भाई खिलाड़ी आदमियों को एक चीज और मैं आपको बता देता हूँ, गुड न्यूज है ये। ये बहम जो है ना दिल से निकाल दो, खिलाड़ी आदमियों को किसी को कोरोना नहीं होगा। अगर हो भी गया तो आपको पता भी नहीं चलेगा आपको कोरोना हुआ है या नहीं, ये कोई बीमारी नहीं है।
मैं बात कर रहा था फेडरेशन वाले मुद्दे पे बात कर रहा था। शर्मा जी आपका अगेन लाइव आने का मन रीजन बताओ कोई ना कोई तो। हाँ जी मैं बता रहा हूँ जी। पहली बात तो ये अपना जीते भाई का चैनल है, अपना ही चैनल है। भाई साहब का मैं बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करना चाहूँगा। कुछ लोगों की शिकायत बहुत ज़्यादा चल रही थी ये ये टांग खींचने वाली बात। अरे कम से कम आप किसी को सपोर्ट नहीं कर सकते तो किसी की टांग तो मत खींचो। और होने को तो कुछ भी हो जाता, कोई चीज़ नामुमकिन नहीं है। नीरज सहरावत जी बुरे नहीं खेलते भाई, इसको इसको सोच बोलना कहते हैं कि कुछ लोगों ने डायरी <laughs> देख के सोच बोलने की अच्छी अभी है। अरे नीरज भाई <clears throat> एक चीज मैं बताऊं, हमें तो जो भी पहचान दी है ना इस खेल ने दी है। सीधी सीधी बात है, सारे भाई को कौन जान रहा जग्गा कौन है या नीरज कौन है, लेकिन मेरे लिए तो पैसा तो दुनिया कमाती है भाई, सब कमाते, कोई ज्यादा कमाता कोई कम कमाता है, और सब एक वक्त की रोटी अच्छी खाते हैं, कोई चटनी से खा लेता कोई सब्जी से खा लेता। लेकिन आज आप लोग हम लोग एक दूसरे को पहचानते हैं, वो चीज़ क्या है, मेरे लिए तो बहुत बड़ी बात है कि आप लोग मुझे पहचानते हो, तो ये कम है क्या? मैंने कितने तो ऐसे बंदे देखे हैं कि दुनिया भर की प्रॉपर्टी है, पैसा है, लेकिन लोग पहचानते नहीं कौन है क्या है। पहचानता है बंदे की पहचान ही सब कुछ होती है। लेकिन शूटिंग बॉल ने हमें एक ऐसी पहचान दी हुई है जो कि हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। और एक चीज़ और बता दूं मैं आपको, <clears throat> चाहे मैं हूं या कोई और है, कोई भी है एक्स वाई जेड, हमेशा अपने से बड़ों की इज्जत करो, छोटों की भी इज्जत करो। ये एक ऐसी चीज़ है जो आप, मुकेश भाई जी राम राम जी, राम राम भाई साहब, कैसे हो? हमारे मुकेश भाई जी हमारे चिराग दिल्ली से जुड़ चुके हैं, जो कि बहुत अच्छे खिलाड़ी के साथ साथ बहुत अच्छे इंसान भी हैं और हमारे बड़े भाई भी हैं। भाई साहब घर परिवार में सब कैसे हैं? तो खिलाड़ी से पहले हमें एक इंसान होना भी बहुत ज़रूरी है। ये चीज़ सबको माननी चाहिए, बड़ों की इज्जत करनी है, छोटों को सिखाना चाहिए कि जैसा आप बड़ों के साथ में व्यवहार करोगे कल को आपके साथ भी ऐसा ही व्यवहार होगा। नीरज भाई लोग सोच <laughs> बोलेंगे कि पता कैसे चलेगा कि आप हो या सही, झूठी तारीफ ही करते हैं आजकल सब भाई।
नीरज भाई आप ना सही बताऊं ना, आप बहुत अच्छे वकील भी हो और आप सवाल भी बड़े अच्छे कर रहे हो, लेकिन आपके हर सवाल का जवाब दिया जाएगा बहुत ही अच्छे ढंग से, जो भी आप पूछना चाह रहे हो। सच झूठ कौन बोलता आजकल? आजकल तो लोग झूठ भी बड़े तरीके से बोलते हैं, पता भी नहीं चलता। सतनाम छोकर जी भाई राम राम। नीरज भाई गलत है, झूठ बोलना तो गलत बात है यार, झूठ बोलना नहीं चाहिए और नहीं झूठी तारीफ करनी चाहिए, लेकिन वो तारीफ कर देनी चाहिए चाहे झूठी हो सच्ची हो, जिससे किसी के लिए कुछ बेनिफिट हो, मेरे हिसाब से, मेरी अपनी पर्सनल राय से। बाकी तो आपको पता ही है सब चलता है। <laughs> रमेश सर विकल साहब <laughs> वकील भैया, ये तो हमारे नीरज भाई खिलाड़ी तो अच्छे हैं, एक अच्छे वकील भी है। इनके सवालों से हमें थोड़ा सा भैया डर लगता है, सीधी सी बात है। ये पता नहीं कहाँ से अटपटे सवाल लाते हैं और फिर उनका हमें उत्तर बड़े हिसाब से, हम तो देसी आदमी है, सीधी बात कहनी जाने हैं। अब हमारे वकील साहब थोड़े <laughs> अच्छा मुकेश भाई जी सब ठीक है, बहुत खुशी हुई ये सुनकर, सब ठीक ठाक है भाई, बहुत अच्छी बात है। ललित चंदीला जी बहुत बहुत धन्यवाद, क्या हाल है? नीरज सहरावत जी भाई आप आने वाले टाइम में <laughs> एमएलए बनोगे, लिख के ले लो। <laughs> तो नीरज भाई आप लोगों का प्यार मेरे लिए बना रहे, मैं उसी में एमएलए हूँ। आप लोग के लिए दिल में थोड़ी मेरे लिए जगह है, मैं एमएलए से कम नहीं हूँ। ऐसा एमएलए भी प्राउड महसूस नहीं करेगा जैसे मैं महसूस करता हूँ। ललित चंदीला जी राम राम भाई, भतोला विलेज की तरफ से अरे भाई सभी को हाथ जोड़ के राम राम। और गेम वेम चल रहा है ललित भाई? अभी जैसे ही कोरोना का थोड़ा सा कहर शांत हो जाएगा, हमारे यहाँ तो है नहीं, नोएडा लीग हमारी लगभग तैयार है, उसे बहुत जल्द कराएंगे और भाइयों को खेलने का मौका देंगे, ज़बरदस्त तरीके से कराएंगे।
सभी नीरज भाई बड़ा लंबा चौड़ा भाई, आप इंटरनेशनल प्लेयर कैसे बने उसके बारे में कुछ बताएं कि कमल जयपुर, रवि बहादुरगढ़, अंकित पथरेडी ये सब नहीं खेल पाए, उस लेवल पे आप खेल गए तो मैं आपको कुछ स्पेशल क्वालिटी है। देखो भाई नीरज भाई, क्वालिटी लगभग सबकी एक जैसी होती है, खेल थोड़ा बहुत आगे पीछे है ये मानते हैं, लेकिन हर बंदा हर जगह जो साइड के प्लेयर है वो साइड खेल सकते हैं, जो सेंटर। अब आपने इन्हें चारों का नाम लिया है, हम्म, इसमें कौन कौन है? अच्छा, हम्म, अंकित पथरेडी, रवि बहादुरगढ़ और, और नीटा, इनमें से आप ये बताओ, अगर आपको इनमें से सेलेक्ट करने के लिए बोल दिया जाए एक सेंटर के लिए तो आप किसको करोगे, या इनमें से किसको साइड के लिए सेलेक्ट करोगे बताइए। आप ही बताओ जरा लिख के, मैं आपके फिर बताइए, फिर मैं जवाब देता हूं उस बात का भी। अच्छा ललित भाई नहीं चल रहा, चलो ठीक है। पवन जी, पवन भाई साहब राम राम, कैसे हो जी? आप बताइए, आजकल तो छाए हुए हो, घर पे प्रैक्टिस कर रहे हो छत पे। <laughs> नीरज भाई पूरा मैसेज आपका आ नहीं रहा, एक बार हाँ बस उसी के बारे में बताओ। भाई साहब बता दिया मैंने, आपको बता दिया मैंने, जो भी आपने नाम दिए ना इनमें से आप एक सेंटर छाट लो कोई भी और फिर बताओ हमें। तो ऐसी ही हमारी जो सेलेक्ट टीम हुई थी जो इंटरनेशनल लेवल पे हुई थी, ऐसे नहीं है कि कमल भाई साहब को भी बोला गया था, आप एक बार पूछ लो, मैं लाइव बता रहा हूँ, किसी भाई को कोई शक हो कमल भाई का नंबर सभी के पास है, पूछो उनसे बोला गया था नहीं बोला गया था। हमारी <clears throat> डायरेक्ट वॉलीबॉल की जो फेडरेशन बनी हुई है, पहले भी बहुत फेडरेशन। आरिफ साहब नमस्कार भाई साहब, कैसे हो? अनिल जी सेंटर मैट्स, अच्छा भाई। नरेंद्र सहरावत जग्गा भाटी कैसे हो बड़े भाई? बहुत अच्छे हैं। मोनू एलावत जी नमस्कार भाई साहब, कैसे हो? बॉबी भाई कैसे हो? बॉबी भाई चिराग दिल्ली, कुछ ऐसे नरेंद्र सहरावत से जानते नहीं, ये हमारे बॉबी भाई चिराग दिल्ली से जुड़ चुके हैं। अच्छा ठीक है भाई बिल्कुल। अरे भाई मेरे से तो सारे प्लेयर अच्छे हैं, मैं आपको बता दूं, सच बता दूं। नीटा भाई भी अच्छा है, अंकित पथरेडी भी अच्छा है, कमल जयपुर भी अच्छा है, और रवि भाई हमारे बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं। लेकिन आप इन चारों में से रवि की क्या, अब आपने बोल दिया कि नीटे को चुन लिया, अब ये बताइए कि रवि में क्या कमी है और कमल में क्या कमी है, अंकित में क्या कमी है, या हमारे शास्त्री में क्या कमी है, राजेश करनाल में क्या कमी है, बताइए आप। बहुत सारे ऐसे खिलाड़ी है, एक से एक दिग्गज खिलाड़ी है यार। अनिल भाई आपकी बात से मैं सहमत हूँ, हम भी मान लिया। जॉनी भैया राम राम, कैसे हो भाई साहब, घर परिवार में सब कैसे हैं? आजकल घर पे ही हो या फिर बाहर ही हो? अनिल भाई आपकी बात से मैं सहमत हूँ, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, लेकिन आप मुझे ये बताइए इन लोगों को आपने क्यों नहीं चुना, आप बताओ। बॉबी भाई साहब घर परिवार में सब अच्छे हैं? जॉनी भाई गेम चल रहा है आपका, बंद है? और मैं आप सबके बीच में एक हमारे छोटे भाई आकाश ग्रेटर नोएडा से खिलाड़ी है, मैं उनको आपसे रूबरू कराऊंगा, वो भी मेरे साथ ही बैठे हुए हैं। लेकिन कुछ भाई इनके सवाल है जिनका पहले मैं रिप्लाई करने के लिए स्पेशल आया हूं मैं, बहुत शिकायत है, बस उनके रिप्लाई हो जाए फिर हम सभी भाई से बात करेंगे अच्छे तरीके से। एक घंटे का टाइम है, बहुत होता है। और ये बहुत अच्छी मुहिम चलाई है भाइयों ने, हमारे मोहित ने, मोनू भाई ने, हमारे भाई जीता जी ने। मैं इनका हर बार बहुत बार शुक्र शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। अनिल कुमार, हर प्लेयर में एक खूबी होती है। हाँ बिल्कुल भाई, अनिल भाई आपकी बात से मैं सहमत हूँ। नीरज जी भाई इंटरव्यू आपका है, जवाब अपने आप देने हैं, आप हमेशा सवाल कर <laughs> इंटरनेशनल प्लेयर हो आप, हम <clears throat> नहीं। अरे नीरज भाई यार तेरे को क्या चाहिए मेरे से वो बता, तू खुल के बता, सबके सामने बता, कोई दिक्कत नहीं है। जो भी तेरे को पूछना है, जो भी है, तू अपना भाई है, बिल्कुल खुल के बताऊंगा। बिल्कुल जवाब तो दे रहा हूं भाई साहब। आपने जो नाम दिए ना मुझे, आ, इन इनमें से एक भाई ने जो हमारे अनिल जी ने चूज करके बताया। अब आप मुझको वो जो चार प्लेयर और जो है उनमें क्या क्वालिटी नहीं है ये बताओ। भाई साहब हमारे देश में कोई सा भी गेम ले लो, गली गली के ऐसे ही प्लेयर हैं कि जिनके सामना नहीं कर पाएंगे जो इंटरनेशनल लेवल पे खेल रहे हैं, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूं।
नरेंद्र भाई बढ़िया हैं भाई जी, आपको लाइव देखकर दिल खुश हो। अरे बॉबी भाई, ये कुछ लोगों की जो है चल रही थी बातचीत, मैंने कि भैया कुछ उस दिन आ नहीं पाए। नितिन भाई साहब राम राम जी, राम राम भाई साहब, आपका ही जिक्र चल रहा था अभी थोड़ी देर पहले। <laughs> भाई कैसे हो, घर परिवार में कैसे है नितिन जी? राजेंद्र गुरु जी को राम राम जी, गुरु जी कैसे हो जी? <laughs> नितिन भाई घर परिवार में सब कैसे हैं भाई? भैया आज हमारे वकील साहब की फरमाइश चल रही थी काफी दिन से, उस दिन थोड़ा हमारे भाई एबसेंट थे। मैंने कहा यार फोन पे तो हम लोग डिस्कस कर ही लेते हैं, पर लेकिन भाई सबके सामने रिप्लाई करूँ भाई इनके सवाल कुछ और है। नीरज भाई नहीं है तो अपना भाई है, और बहुत सारे भाई हैं जो कि बहुत ज़्यादा सवाल करने थे उनको, बस उन्हीं का वेट कर रहा हूँ किसी तरीक़ा से जल्दी से वो लोग आ जाएं और मैं उनका जो अच्छे तरीके से जवाब दे सकूं। अनिल भाई नीटा जबरदस्त, अरे भाई, भाई की पर्सनैलिटी भी हीरो जैसी है, खिलाड़ी तो है ही है, लेकिन भाई अपना भी फेवरेट खिलाड़ी है। <clears throat> नीटे भाई का कोई जवाब नहीं, जबरदस्त पट्टियां मारते हैं। राव आरिफ साहब भाई अच्छा तो आपको कोई भी खेल कर बन सकता है, अपने सेक्रेट स्वभाव से भी अच्छा प्लेयर बनता है। भाई साहब आरिफ भाई, मैं आपकी बात से बिल्कुल सहमत हूँ, आप बहुत अच्छे इंसान हैं। ये आरिफ भाई मैं आपको इनके बारे में बता देता हूँ, इनके यहाँ पे मैं एक टूर्नामेंट, एक दो टूर्नामेंट खेल के भी आया हूँ। भाई साहब जो मैंने बहुत टूर्नामेंट खेले हैं, लेकिन भाई साहब के यहाँ पे जो मान सम्मान, प्यार, व्यवहार, जो चीज़ मुझे मिली, मैं उनका भाई साहब के लिए बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा। राव आरिफ जी सिकंदरपुर उत्तराखंड इनका गांव है। मैं भाई साहब का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा। नरेंद्र सहरावत गुड भाई जी, ये इंटरनेशनल प्लेयर बनने के क्या <laughs> प्रोटेक्शन है। बॉबी भाई साहब आप भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आपको सब पता चल जाएगा। कमल जयपुर भाई साहब, छोटे भाई राम राम, क्या हाल चाल हैं? आपका भी थोड़ी देर पहले जिक्र चल रहा था, हमारे नीरज जी जिक्र कर रहे थे। बिल्कुल बहुत बहुत धन्यवाद मुझे मेरे साथ जुड़ने के लिए और मुझे सुनने के लिए। ये आप लोगों का प्यार है जो हमेशा मैं चाहता हूँ मुझे ऐसे ही मिलता रहे। कुछ लोगों की शिकायत चल रही है शूटिंग बॉल ने क्या दिया है, भाई मुझे तो इतने अच्छे दोस्त मिले हैं तो मुझे और कुछ चाहिए नहीं। शूटिंग बॉल मेरे लिए ये बहुत बड़ी बात है। बिल्कुल सही बात है। कमल भाई गेम स्टार्ट कर दिया या अभी नहीं किया है?
बॉबी भाई, नीरज भाई, बॉबी भाई हमारी फेडरेशन में आ चुके हैं, आप इनसे सलाह कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आपके सीनियर प्लेयर हैं, आपके घर के प्लेयर हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अरे ऐसा भाई इंटरनेशनल प्लेयर जो बंदा कोई भी बन सकता है, ऐसी कोई बात नहीं है। अब जब सिलेक्शन सिलेक्शन होंगे तो सबको बताया जाएगा, बिल्कुल सबका टेस्ट होगा, जिसका सिलेक्शन होगा वही खेलेगा। ऐसी बात नहीं है कि जग्गा भाटी के फीत लग गई जो वही खेलेगा, ऐसी कोई बात नहीं है, सबको मौका दिया जाएगा। नीरज भाई आप टेंशन मत लो। रमेश शर्मा जी फेडरेशन ज्वाइन करो। <laughs> सही कह रहे हो भाई, बिल्कुल सही। नीरज भाई, भाई आप नेता वाले आंसर करते हो। <laughs> भाई वकील साहब आप भी तो वकील जैसे क्वेश्चन करते हो, मैं तो भाई हूँ यार अपना, ऐसी मतलब <laughs> इतना बड़ा ब्लेम मत लगाओ। <laughs> नेता लोगों की अलग बात होती है भाई साहब। <laughs> नहीं वकील साहब फंसाओ मत ना अपने भाई को, भाई वाला प्यार है, कोई दिक्कत नहीं है, क्यों टेंशन ले रहे हो ज्यादा। <laughs> घुमा कर दुनिया भर की बात बता देते हैं और एमएलए बनोगे भाई, कंफर्म बात है। अरे भाई तेरा भाई जो है, आप जैसे भाई मेरे साथ जुड़े हुए हैं तो भाई एमएलए ही समझे हम तो अपने आप अब भी। <laughs> बिल्कुल आरिफ भाई साहब, बिल्कुल वाईके में शूटिंग बॉल की ही देन है जो अच्छे दोस्त मिलते हैं भाई साहब, बिल्कुल मैं आपका समर्थन करता हूँ। जितेंद्र वत्स जी भाई फेडरेशन का क्या फ़ायदा है? भाई साहब फ़ायदा अभी नहीं है, लेकिन आने वाले टाइम में मैं आपको बता दूं, जो भी डायरेक्ट वॉलीबॉल फेडरेशन एक ही प्लेटफॉर्म पे खेलेगा वो फ़ायदा अपने आप ही पता चल जाएगा। बिल्कुल आप इसका फेडरेशन का फ़ायदा यही है, हमारी जो कोशिश है, हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीक़ा से हमारी फेडरेशन पूरे देश में सक्सेस हो और बाहर देशों में भी खेला जाए ये गेम। बहुत से क्वेश्चन कर देते हैं। अच्छा नीरज भाई का सवाल आ गया, भाई जी आप सच नहीं बता रहे हो, इंटरनेशनल प्लेयर एक्चुअल में कैसे बना जाता है वो नहीं बता रहे हो। अरे नीरज भाई आप भी इंटरनेशनली प्लेयर हो यार, आप किसी से कम थोड़ी हो, आप ऐसी बात करते हो यार, ये बताइए। वकील साहब आप तो भैया इंटरनेशनल प्लेयर आप ही हो, हम तो भैया बस हमारा तो टैग लग गया है, बस इतना समझ लो, नहीं तो आप ही भाई इंटरनेशनल खिलाड़ी हो हमारे लिए तो बिल्कुल। कमल चौधरी राम राम भाई साहब। नरेंद्र सहरावत जी आपको क्या फ़ायदा चाहिए वो बता दो। जितेंद्र भाई। <laughs> अच्छा बॉबी भाई साहब हेल्प के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। <laughs> नीरज भाई आप रियली में बहुत अच्छे इंसान हो, बहुत अच्छे खिलाड़ी हो, और मैं आपकी तरफ से मैं कुछ कह देता हूं, आप जो भी क्वेश्चन कर रहे हो बहुत अच्छा कर रहे हो, ऐसी बात नहीं है। मैं आपके, आपका बहुत ज़्यादा आपसे लगाव है मुझे स्पेशली, और बहुत ज़्यादा आपसे मेरी मित्रता भी है, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं दूंगा, अभी कुछ सवाल छूट ना जाए किसी भाई के। बंटी जी राम राम भाई साहब जी, कैसे हो भाई साहब? रमेश शर्मा जी, नीरज भाई जी, जग्गा भाई जी ऑलरेडी सीनियर वकील। <laughs> भाई शर्म, मतलब एक बात शर्मा जी, नीरज अपना भाई है, इसे पूरा अधिकार है भाई साहब। इसको हर किसी भाई को मैं बिल्कुल खुली चुनौती दे रहा हूं भाई, कोई भी क्वेश्चन करो। <laughs> हमारे नीरज भाई के तो पर्सनल भी चलते रहते हैं, लेकिन ये एक ऐसा बंदा है नीरज जिससे मैंने घंटों बात की है, आज तक मैंने कभी फोन पे घंटों बात नहीं की है। नीरज भाई की हमारी, हम टूर्नामेंट खेलने जाते हैं तब भी बहुत ज़्यादा डिस्कस होती है, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन अब ये हमारे जो इंटरनेशनल लेवल का मुद्दा चल रहा है, इसमें नीरज भाई बिल्कुल <laughs> सही। नीरज भाई फिर घुमा दिया। <laughs> भाई नीरज भाई आप ना एक काम करो, मैं फिर क्या करूं आप बताइए। <laughs> कमाल है भाई साहब, बहुत बहुत धन्यवाद नीरज भाई। भाई एक सेकंड, जितेंद्र भाई जी पूछ रहा हूं तो बता दो भाई साहब, सॉरी आपका क्वेश्चन निकल गया, एक बार फिर से बिल्कुल कर दो, मैं जरूर बताऊंगा। सूरत यादव जी भाई जी राम राम, कैसे हो भाई साहब? बंटी भाई साहब धन्यवाद। नीरज सर मेरी कितनी भी तारीफ कर लो जग्गा भाई जी, आज तो मौका आ गया है ना मानू। <laughs> भाई तेरी छुट्टी है नीरज भाई, तू अपना भाई है, कोई दिक्कत नहीं है। नरेश भाई जी चिराग दिल्ली से जुड़ चुके हैं, बड़े भाई को राम राम। भाई कैसे हो, घर पे सब कैसे हैं? आरिफ जी <laughs> नेताजी भाई आपको पाकिस्तान शूटिंग बॉल खेलने ले जाएंगे इंटरनेशनल। <laughs> भाई साहब पाकिस्तान के रूल्स तो बहुत डिफेंट, डिफरेंट है अपने रूलों से, बिल्कुल वो लोग सिंगल हैंड से खेलते हैं और नेट पे आपने देखा भी होगा, नेट पे तो बिल्कुल बॉल सिंगल हैंड भी लग जाएगी तो उसी को भी उठवाते हैं। नरेंद्र सहरावत जी, बॉबी भाई जिन प्लेयरों के नाम लिए हैं उनका सिलेक्शन तो हो जाएगा उनके टैलेंट से, बाकी हमारा क्या होगा? <laughs> बिल्कुल, अरे बॉबी भाई आप तो मास्टर ब्लास्टर हो, आप तो भैया शूटिंग बॉल के हीरो हो। मैं तो देखो चिराग दिल्ली तो पहले से ही अच्छी टीम थी, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन जो भी कुछ आपने योगदान दिया है चिराग दिल्ली के लिए वो तारीफ काबिल है। जितनी तारीफ की जाए कम है, वर्ड्स कम है मेरे पास। मैं सच बता रहा हूँ, मैंने जो देखा है अपने हिसाब से बता रहा हूँ, मैं ना किसी की कही हुई बता रहा हूँ, ना बॉबी भाई के फेवर में बता रहा हूँ। चिराग दिल्ली की पहले से ही दिग्गज प्लेयर रहे हैं चिराग दिल्ली के, लेकिन ड्रॉपिंग में जो बॉबी भाई ने काम किया है टीम को जोड़ने का, बनाने का, करने का, वो बधाई के पात्र है। रमेश शर्मा जी, लेकिन आज तो नीरज भाई जी मान ही गए कि आप कह रहे, अरे भाई अपना छोटा नीरज भाई आप सच में बता दो जो पब्लिक को ऑलरेडी पता है कि कैसे बन, बनते हैं इंटरनेशनल प्लेयर। अरे वकील साहब एक बात तो बता दो, आप कैसे बनते हैं प्लेयर? आप अच्छा गेम खेल रहे हो, अच्छी बात है, खेलते रहो। मैं तो यूं कह रहा हूं अब कह जो है भैया तुम्हारा सिलेक्शन पक्का, चाहे हमें टाल करनी पड़े जो है भाई। सभी से मेरा अनुरोध है, अपने सेलेक्टर भाइयों से भी सुन रहे हैं मुझको, कि भाई हमारे नीरज भाई का जरूर हो नंबर लगवाओ जी इनका। भाई साहब इनका टैग लगना बहुत जरूरी है। नहीं वकील साहब पता चली हमें कहीं जो अपने वहीं कोर्ट में ही ना खिचड़वा दे, सीधे साधे गांव के आदमी हम तो भाई। संजय सिंह जी राम राम जी। <laughs> नरेंद्र बॉबी भाई, भाई जग्गा भाटी राम राम। संजय भाई क्या हाल चाल है भाई साहब? भाई वकील साहब ठंडे पड़ रहे हो पता ना कैसे। <laughs> चलो अच्छी बात है भाई। चक दे हौलदार साहब राम राम, कैसे हो भाई साहब? घर परिवार में कैसे हैं? हमारे डबास गांव से, पूट से, सॉरी पूट से चकदे भाई जुड़ चुके हैं। भाई साहब का बहुत बहुत धन्यवाद। भाई साहब बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं और खिलाड़ी के साथ साथ बहुत अच्छे इंसान भी हमारे चकदे भाई। नीरज जी फिर घुमा दिया टॉपिक, जग्गा भाटी तुझे नहीं फंसा सकता मैं भाई। अरे भाई कोई दिक्कत नहीं है भैया, फंसे फंसाए तो हैं ही, लिकाड़ने की बात चल रही है, फंसने की तो कहीं फंसे तो पड़े ही हैं भाई, लिकाड़ने की सोचो। पर लेकिन सभी भाई से मेरा एक निवेदन है, अनुरोध कर सकता हूं कि <clears throat> जितने सारे भाई हैं, एक मेरी छोटी सी अपील है, सारे भाई मिलकर एक साथ एक ही पैटर्न पे गेम खेलें। कुछ लोग सोचते हैं कि हमें क्या फ़ायदा होगा, क्या नहीं होगा। अब नीरज भाई, मेरा एक आप इसे क्वेश्चन है, ये बताओ नोएडा में निठारी में जो टूर्नामेंट होता है, कितना अच्छा टूर्नामेंट होता है, ड्रॉपिंग का ही होता है, लेकिन उस टूर्नामेंट कई साल पहले जब दस टीमों की एक टीम बन के आ रही थी, फिर पंचायती टूर्नामेंट शुरू हो गए। आप कहते हो कि जो भाई ड्रॉपिंग मत खेलो, ये मत खेलो, जब आप एक टीम में पंद्रह पंद्रह बीस बीस प्लेयर रखेंगे खिलाड़ी, कोई भी आपके लिए नहीं बोल रहा हूं मैं, तो फिर कैसे गेम चलेगा बताओ। ललित चंदीला जी भाई, नंद किशोर नंदू भाई की तरफ से राम। अरे भैया नंदू भाई के तरफ भैया राम राम, हमारी कई कई बेर है भैया राम राम। विक्रम जी क्या हाल चाल है भाई साहब। दक्ष भाटी जग्गा गुरु जी राम राम मोचे की। अरे भाई बेटा कैसे हो। बंटी भाई दिनेश बहादुर के बारे में दो वर्ड्स भाई साहब जी। भाई दिनेश भाई के साथ कई बार मैच खेले हैं, बहुत ज़्यादा मेरे अच्छे मित्र भी हैं, और अधिकतर जब भी हम हरियाणा दिल्ली टूर्नामेंट खेले भाई साहब से बहुत मुलाकात हुई, बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं। और खिलाड़ी तो यार सभी अच्छे होते हैं, लेकिन भाई जो जिन खिलाड़ियों का नेचर अच्छा है वो रियली में अच्छे प्लेयर होते हैं। मैं तो ये चीज़ मानता हूँ। बहुत सारे लोग हैं, कोई कुछ मानता है कोई कुछ मानता है, लेकिन दिनेश भाई बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं, खिलाड़ी के साथ साथ बहुत अच्छे इंसान हैं और नेचर भी भाई का बहुत अच्छा है। धीरेन्द्र कसाना जी, हवलदार साहब राम राम जी, सुनाओ क्या हाल चाल है जी। भाई हमारे ये कोरोना योद्धा हैं भाई साहब, यूपी पुलिस में हवलदार जी हैं भाई साहब, बहुत देश की सेवा कर रहे हैं भाई साहब को कई कई बार राम राम। राजेंद्र गुरु जी क्या लिख रहे हैं हमारे गुरु जी, पहले नेशनल खेलने के लिए गोडे घिस जाते थे खिलाड़ियों के, लेकिन उनका नंबर नहीं आता था। आजकल ऐसा क्या ट्रेड बन गया है, क्या ट्रेड बन गया है, उनका नंबर नहीं आता था। आजकल क्या ट्रेंड बन गया, खिलाड़ी बिना टेस्ट खेले डायरेक्ट इंडिया खेल रहे हैं, इस पर दो शब्द। गुरुजी बिल्कुल सही कह रहे, आपने बिल्कुल एकदम टॉप की बात कही है, इसका भी मैं आपको जवाब दूंगा। गुरुजी आप ये बताइए जी, हैं, आपकी नॉलेज में नेशनल चैंपियनशिप हम कब से खेल रहे हैं?
उन खिलाड़ियों का जो डिस्ट्रिक्ट भी ना खेले हो उनका स्टेट पे नंबर लग रहा है, जो स्टेट ना खेले वो डायरेक्ट नेशनल खेल रहे हैं जी। उनके बारे में भी बताओ जी, अपना आप ही पता लग जाएगा जी। संदीप चंदीला राम राम भाई, कैसे हो भाई? ठीक है। आरिफ साहब भाई एक टूर <laughs> विदेश का लगकर इंटरनेशनल बन जाएंगे, बताओ कहाँ चलना है। <laughs> चलो अरे आरिफ जी मैं आपको बता दूं भाई साहब, लॉकडाउन नहीं होता तो अपने दो तीन टूर थे बाहर देश के ही, वो हमारे नीरज भाई बता देंगे अभी थोड़ी देर में ऐसे लिखने वाले हैं। नागर चौधरी जोगिंदर नागर जी शरीफपुर मेरठ से, ये गेम नेशनल कब होगा ये बताइए। अरे भाई साहब आप इतने दिन से नेशनल नेशनल खेल रहे हो तो आपको ये गेम नेशनल ही नहीं लगा, ये बताइए। नेशनल का मतलब क्या होता है ये बताओ। इतने दिन से नेशनल लेवल पे आप गेम खेल रहे हो, ये भैया नागर साहब पूछ रहे हैं आपको कितना टाइम होगा खेलते हुए, मेरे को ये बताओ। आप हमसे सीनियर प्लेयर हो, हैं, आप ड्रॉपिंग फास्ट दोनों खेलते हैं और ये आपको पता भी है जो आप क्वेश्चन मेरे से कर रहे हैं। आप ये बताइए कि आज तलक आपसे पहले इतने सीनियर प्लेयर हैं, उनसे कितनी बार करें। मैं आपके आंसर का बुरा नहीं मानना, मैं जवाब दूंगा, लेकिन ये बताओ कि हमारा जो टारगेट है सिर्फ ये है कि इस गेम को इतना खेला जाए पूरे देश में कि कोई भी स्टेट या कोई सी डिस्ट्रिक्ट या कोई सा गांव या कोई सा घर ना बचे। मैं इस खेल से बहुत ज़्यादा प्यार करता हूं और जब तक जीऊंगा ये मेरा वादा मैं करता रहूंगा। और अपने यहाँ मैंने कम से कम पंद्रह सोलह टूर्नामेंट कराए, सभी लोग आए हैं। आज तक भी थोड़ी बहुत कमी हो जाती है टूर्नामेंट के अंदर, मैं मानता हूँ, मैं थोड़ा सा अकेला पड़ जाता हूँ, कुछ भाई हैं थोड़ा हो जाता है, आपको भी पता गांव में थोड़ी बहुत पॉलिटिक्स बाजी चलती है। लेकिन किसी भाई, कोई भी भाई एक बार भी ये बता दे कि जग्गा भाई के टूर्नामेंट में हमारे साथ बेईमानी हुई है। मैं इस खेल से इतना देखो जानकर तो कुछ नहीं है, अगर किसी के साथ थोड़ी बहुत बहुत गलती से भी हो गई है कुछ भी बात, तो मैंने सभी भाई से मैं हाथ जोड़ के माफी भी मांग लेता हूँ, ऐसी कोई बात नहीं, लेकिन आज तक हुई नहीं है, लेकिन ये मैंने अपनी तरफ से बोल दिया है। ललित चंदीला जी भाई जी ओपन टूर्नामेंट या पंचायती में कौन सा ठीक है? ललित भाई मैं आपको बता दूं, आज से आठ सात साल पहले सभी ओपन टूर्नामेंट होते थे और टीम मैं आपको गिनवा देता हूं, उस टाइम टीम होती थी सावदा, चिराग दिल्ली, सापड़ा, गोपालपुर, घेवरा, जौनापुर, घिटोरनी और रुपेशिहर का सेट होता था। एक चिल्ला से गुरंग भाई खेलते थे, नौ टीम होगी। और हरियाणा से अपने दो तीन सेट इधर से आ जाते थे, फरीदाबाद की तरफ से हमारे दिनेश भाई हर की बहुत अच्छी टीम थी, पवन भाई हर खेलते थे, ग्यारह टीम। उधर से नीटू भाई हर की टीम थी बारह, और नन्हे भाई, राजेश भाई, मतलब बीस टीम। वो चीज होती थी कि एक से एक बढ़िया टीम, किसी का पता नहीं कौन सी टीम किसको हरा दे। लेकिन क्या हुआ, जब से मैंने टूर्नामेंट में देखा चार टीमों की एक टीम बन के जा रही है, आधे प्लेयर बाहर बैठे हैं। हम कभी भी टूर्नामेंट खेलने जाते हैं, हम हमारी टीम में चार प्लेयर एक्स्ट्रा है तो हम सोचते हैं कि तीन प्लेयरों मिल जाए तो दो टीम खेल लेंगे हमारी। लेकिन आप एक टीम को बाहर बिठा के एक टीम को खिला रहे हो, तो इस वजह से ही ये पंचायती टूर्नामेंट होने शुरू हुए। और पंचायती टूर्नामेंट का एक फ़ायदा और है, यदि आपका एक खिलाड़ी अच्छा है तो दूसरी टीम में चला जाएगा, ठीक है। लेकिन गांव में जो और बच्चे आ रहे हैं खेलने के लिए, उनका क्या होगा फिर? उनके गांव का खेल ही खत्म हो जाएगा। और इसीलिए ये आज से दस साल पहले के मुताबिक आज खेल बहुत कम है। मैं ये चीज़ बिल्कुल साफ साफ बता रहा हूँ। ये पहले इतनी ज़्यादा टीम होती थी, सब लोग अपने अपने सेट से खेलते थे, कुछ उसमें अपने प्लेयर भी एडजस्ट। अब तो लेकिन हर खिलाड़ी को जीत चाहिए, वो पहले से ही चार प्लेयर छह प्लेयर बाहर बैठा के जी खेलो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हमारा कभी भी ये सिद्धांत नहीं रहा, अपने बच्चे खिलाए, अपनी टीम में खेले, कभी भी किसी में मिक्स ना हुए। एक आध टूर्नामेंट में खेल लिए तो एक अलग की बात है, अपनी टीम नहीं है तो। लेकिन मैंने तो देखा है कि चार चार खिलाड़ी बाहर से बुला के और बाहर बैठे हैं और उन्होंने खेलने का भी मौका नहीं मिल रहा है फाइनल तक। आपने भी देखा होगा ये। तो मैं तो ये नहीं कह रहा पंचायती का मैं सपोर्ट नहीं करता हूं, लेकिन जैसे जिसके सेट खेल रहे हैं अगर उसी सेट से खेलें तो बहुत अच्छा टूर्नामेंट रहेगा। लेकिन आपने ओपन टूर्नामेंट करा दिया, आपके यहाँ टीम आई चार, तो उसको क्या फ़ायदा हुआ बताओ? आपके आपकी तरफ टूर्नामेंट हुए थे, जुनैडा में टूर्नामेंट था, इतना अच्छा अरेंजमेंट किया हुआ था, उनके ओपन टूर्नामेंट में कितनी टीम थी बताओ? और भतोला में टूर्नामेंट हुआ था, पंचायती टूर्नामेंट था, उसमें कितनी टीम थी आप बताइए? कम से कम चालीस टीम थी आपके वहां पे।
तो भाई मैं तो ये नहीं कह रहा अंडर हैंड कराओ, ड्रॉपिंग कराओ, सिर्फ मैं आप लोगों को यही कहना चाहता हूँ, खेल भावना से खेलो, एक दूसरे से प्रेम भाव रखो, आपस में हम सब भाई हैं, ना कोई हिंदू है, ना कोई मुसलमान है, ना कोई सिख है, ना कोई ईसाई है, सारे आपस में हम भाई हैं। मेरा तो एक ही सिद्धांत है भाई, जहाँ भाईचारा है वहीं सब कुछ है, और जब भाईचारा ही नहीं रहेगा तो ये खेल ही बेकार है। फिर कोई भी खेल हमेशा, कोई भी खेल खेल लो, हमेशा एक दूसरे को जोड़ता है, और खेल को हमेशा खेल भावना के साथ खेलना चाहिए। हमारी टीम आज तक भी जितना भी हम खेले हैं, ना तो कभी कहीं ऑब्जेक्शन है, और हम हमेशा ही शांत और खेल की भावना से खेल खेलते हैं। भाई किसी भाई का कोई क्वेश्चन छूट गया हो तो उसके लिए मैं क्षमा चाहूँगा, वो दोबारा मुझसे कर सकते हैं। पर कुछ खिलाड़ी अभी आए नहीं हैं, पता नहीं कैसे। अकेले हमारे नीरज भाई ने आज हमारी बिल्कुल हवा खराब राखी है, इसमें कोई शक नहीं है। भाई साहब वकील हैं पेशे से भी, तो भैया इनसे थोड़ा हमें बच के ही रहना पड़ेगा। आपकी बार आपका नंबर पक्का है, आपका जो टैग लग जाएगी, कोई दिक्कत ना। लेकिन डायरेक्ट वॉलीबॉल का भैया इतनी मेहनत कर रहे हैं कि हम सोच रहे हैं कि कहीं ना कहीं इसमें कुछ भविष्य खिलाड़ियों का हो जाए। हमारे यहाँ पे कम से कम तीन से चार हज़ार कंपनी है। अब की बार जो हम लीग करा रहे हैं, तीन चार कंपनी से मेरी बात हुई है कि वो हमारे बच्चों को, खिलाड़ियों को नौकरी दें, स्पोर्ट्स का एक अलग कोटा रखें, उसमें उनका पाँच दिन वो वर्किंग डे, दो दिन टूर्नामेंट कहीं भी है, दो दिन तीन दिन तो वो अपनी टीम वहाँ भेज सकते हैं। पाँच दिन जो भी उनका कार्य होगा वो करेंगे। ये सोच हमने बनाई है और भगवान का आशीर्वाद और आप लोगों का प्यार रहेगा तो हमारी एक ही चीज़ है। हमारे नागर साहब पूछ रहे हैं कि ये नेशनल कब होगा, ये तो मैं भी नहीं बता सकता नेशनल कब होगा, कैसे होगा, लेकिन इतना मैं आपको भरोसा दिला सकता हूँ कि हमारी डायरेक्ट वॉलीबॉल ने जो पहल की है, पहले इतनी कंपनियों की टीम होती थी, श्री राम पिस्टन की, आईसर की, एम्स में अभी भी खेल रहे हैं, सेंटर सेक्रेटरीट की, और बहुत सारी कंपनियाँ जिनकी मुझे जानकारी भी नहीं है। इतनी सारी कंपनियाँ नौकरी देती थी, उनका काम भी करते थे, खेलते भी थे, तो बहुत अच्छा होता था। मैं तो सोच रहा हूँ कि हमारी वॉलीबॉल से हमारे यहाँ इतनी कंपनियाँ आ रही हैं कि हमारे खिलाड़ियों को नौकरी मिले, पैसा मिले और टूर्नामेंट खेलने को मिले, तो और क्या चाहिए। मैं तो ये कह रहा हूँ कि अगर हमारे इस गेम में प्राइवेट ही नौकरी मिल रही है स्पोर्ट्स में, फ्री के तो पैसे कोई भी नहीं देगा, ये तो आप भी समझ रहे हो। अगर मैंने सपोज करो मैंने कोई कंपनी ज्वाइन कर ली है, उनके साथ टाई अप रहेगा हमारा, जो मैंने बात की है कि पाँच दिन हम आपका काम करेंगे, जब भी हमारा टूर्नामेंट किसी दिन का किसी डेट का होगा तो वो कंपनी अपनी टीम को वहाँ पे उतारेगी, इसमें कोई शक नहीं है। चार पांच कंपनी से मेरी बात हो चुकी है। ये लॉकडाउन ख़त्म होने के साथ ही हम लीग का पूरा प्रोग्राम बन चुका है, कराएंगे। तो कोशिश यही रहेगी इसी तरीका के काम हो, हमारी कंपनियां वहाँ आएँ, वहाँ प्लेयर सेलेक्ट करें और जैसा भी डिसीजन है वहाँ पे लें। ललित भाई, भाई जी ओपन टूर्नामेंट या पंचायती में कौन सा? अरे भाई साहब बता तो दिया भाई साहब, बिल्कुल। आज गर्मी भी खूब अच्छी खासी है और वकील साहब ने भी हमको काफ़ी ठंडक पहुंचाई है। तो आकाश भाई आ जाओ दो मिनट। हमारे बीच में एक हमारे बहुत ही होनहार प्लेयर मैं आपको रूबरू करवाना चाहता हूँ। मेरे बहुत अच्छे साथी रहे हैं, काफ़ी टूर्नामेंट हमारे भाई साथ साथ खेले हैं हमारे साथ।
सभी भाइयों को आकाश मावड़ा की तरफ से राम राम। कैसे हो सभी भाई?
ये अपना छोटा भाई है, आजकल हम और आकाश भाई साथ साथ खेल रहे हैं। तो सभी से मेरा निवेदन है छोटे भाई को प्यार ज़्यादा से ज़्यादा दें। और अब की बार ये लॉकडाउन ख़त्म हो जाए, टूर्नामेंट शुरू हो जाए तो भाई सारे टूर्नामेंट खेलेंगे जितने भी हैं, जहाँ भी टूर्नामेंट होंगे ज़्यादातर खेलने की कोशिश करेंगे। और किसी भाई का कोई मन है, अभी कुछ खिलाड़ी आए नहीं है, पता नहीं समझ नहीं आया कैसे नहीं आए हैं, बहुत कॉल्स आ रहे थे मुझे, बस उन्हीं का वेट कर रहा हूँ। उसके बाद में फिर जयराम जी की करेंगे। आकाश भाई थोड़ा बताओ अपने खेल के बारे में, कब शुरू किया, कैसे किया, कहाँ कहाँ खेले? दो मिनट को आ जाओ।
भाई हमने अपने गेम की शुरुआत 2010 के लगभग करी थी, जब हमारे यहाँ पे जग्गा भाई खेलते थे। तो हमने इनका नाम काफ़ी सुना था, इनको देखा कि टूर्नामेंट खेलते हुए, तो इन्हीं से सीख सीख के हमने गेम स्टार्ट किया और हमारे गेम को आगे पहुंचाने में जग्गा भाई का बहुत बड़ा योगदान रहा। इन्होंने हमें बाहर ले जा ले जा के, जैसे हरियाणा में हम बहुत टूर्नामेंट खेले इनके साथ, तुम्हारे सहारनपुर की तरफ भी खेले हैं और अब भी हमारे पीछे मेहनत कर रहे हैं। और अब इन्होंने एक फेडरेशन बनाई डायरेक्ट वॉलीबॉल की। इस फेडरेशन को देखते हैं, अगर इनका और आप सबका सहयोग रहेगा तो बहुत आगे तक ले जाएंगे और इसमें कुछ खिलाड़ियों का भला भी हो सकेगा, जैसे कि एक सरकारी लेवल पे नौकरी लगना, क्योंकि जब तक सारे पूरे इंडिया में सब एक ही फॉर्मेट नहीं खेलेंगे जब तक इस गेम का कुछ हो नहीं सकता। अब कुछ जगह ड्रॉप चल रही है, कुछ जगह मीडियम है। तो ये जो थर्ड बॉल अंडर हैंड का फॉर्मेट है ये पंजाब में फॉलो हो रहा है, बागपत में फॉलो हो रहा है, में भी, हरियाणा में भी, राजस्थान में भी, सब टीम, क्योंकि जो ड्रॉप का खिलाड़ी है वो अंडरहैंड में आसानी से फिट हो जाएगा।
हरियाणा। राजस्थान में भी है। अंडर का फॉर्मेट सबसे बेस्ट है।
क्योंकि कल परसों अभी कुछ दिन पहले मैं देख रहा था एक लाइव, चिराग दिल्ली वाले भाई लाइव आए थे, तो उन्होंने बोला कि ड्रॉप का अस्तित्व खत्म होता जा रहा है। भाई ऐसा है देखो, आप इसमें फिट हो जाओगे आराम से, लेकिन जो अंडरहैंड का प्लेयर है वो ड्रॉप में नहीं हो सकता। तो आप तो एक अच्छी साइड हो नीरज भाई, आपको तो कोई दिक्कत होनी भी नहीं चाहिए इसमें। अगर कुछ इस गेम का कुछ हो जाए, इसमें कुछ भला हो जाए, क्योंकि अगर अभी तो टाइम पास गेम चल रहा है, इससे अगर कुछ हो जाए तो आप और हमारे लिए बढ़िया है, कुछ हो जाए तो इससे तो आप सहयोग करेंगे तो ज़रूर जग्गा भाई के उससे इस खेल का कुछ ना कुछ ज़रूर होगा।
अरे भाई कोई बात नहीं है, ऐसे भी भाई ज़रूरी हैं। हमारे वकील साहब से हमें बहुत कुछ सीख मिलती है और वो कई हद तक बहुत अच्छा कहते हैं, बोलते हैं। मैं उनका इस बात से समर्थन करता हूँ। लेकिन नीरज भाई, अगर कोई हमारे उत्तर देने में कुछ त्रुटि रही तो मैं क्षमा चाहूँगा, अपना भाई है तू। और सभी खेल प्रेमियों से, खिलाड़ियों से मेरा अनुरोध है, मेहनत करते रहें, खेलते रहें। अब ये कह रहे हैं जी कोरोना हो जाएगा, कोरोना हो जाए, जो जो भी भाई ग्राउंड पे किसी भी स्पोर्ट्स में, कोई भी स्पोर्ट्स है भाई, करानो कराना वराना कुछ ना हो रहा। ग्राउंड पे जाओ, खेलो कूदो, पसीना बहाओ, पता भी ना चले। अगर किसी को हो भी गया तो वैसे ही भग जाएगा डर के, करे रॉन्ग नंबर लग गई है। तो भाई हम तो देसी आदमी है, देसी बात है अपनी। और खेल खेलो, खेल भावना से खेलो, खेल को आगे बढ़ाओ। सभी भाई से मैंने बहुत बार, कितनी बार तो ऐसे भी देखा है कि कहाँ पे था वो टूर्नामेंट, मुझे ध्यान नहीं आ रहा, कि टूर्नामेंट तो अच्छा, आयोजन तो अच्छा करा देते हैं, लेकिन खिलाड़ियों की वजह से आयोजन में दिक्कत आती है कि टीम रात को आती है ग्यारह ग्यारह बजे। तो टाइम का, ड्रेस का सिस्टम बहुत ज़रूरी है। तो हमने सबसे पहले अपनी डायरेक्ट वॉलीबॉल में एक ही चीज़ लाए हैं, सिस्टम। बिना ड्रेस कोड के एक भी प्लेयर्स नहीं खेलेगा, बिल्कुल ये स्पष्ट है। चाहे चार टीम आओ, छह टीम आओ, टूर्नामेंट में दस टीम आओ, पांच आओ, जिसके पास ड्रेस नहीं होगी वो ग्राउंड पे नहीं खेल सकेगा। ये बिल्कुल सच बात है। एक भी टूर्नामेंट हम ऐसा नहीं होने देंगे कि भाई इसके पास ए अरे यार एक बात तो बताओ, आज की डेट में हर खिलाड़ी सक्षम है, कोई भी अच्छा वो एक टी शर्ट खरीदनी है, अरे सारे भाई एक जैसी खरीद लो। खेल शूटिंग बॉल तो जो बंदा खेलता है ना, ये तो उसको पता है कि ये क्या चीज़ है, ये खेल एक ऐसा है, इससे आज तलक जो भी पहचान मिली है इस खेल की बदौलत है। और मेरे लिए, मैं फिर यही कहूँगा, मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। बहुत सारे जो भाई ये चीज़ कह रहे हैं कि कुछ शूटिंग वालों के बारे में भी मैं बता दूं, जो डिस्कशन चली थी, इस फेडरेशन ने ये नहीं किया, उसने क्या किया। मैं तो ये कह रहा हूँ भाई साहब, इसमें लड़के वक्त मत गुजारो, मत एक दूसरे की बुराई करो। मैं तो फिर भी इसी चीज़ को देख रहा हूँ मैं कि एक दूसरे की बुराई करने लग जाते, क्या मतलब है जी, कल मैं लाइव आ रहा हूँ, परसों वो आ रहा है, उसने क्या किया जी, तुमने क्या किया। भाई साहब जो हमारी कोशिश है हम पूरा करेंगे। और मैं आप लोगों के बीच में आज एक वादा और कर रहा हूँ कि जितनी भी मेरी कोशिश रहेगी ना, अगर भगवान को भी ये चीज़ मंजूर होगी और आप लोगों का प्यार मिला तो इस जो ना डायरेक्ट वॉलीबॉल को कुछ ना कुछ दिशा दे के जाएंगे। अगर हमारे लिए कुछ होगा ना तो हम अपनों से जूनियर के लिए कुछ ना कुछ करके जाएंगे। भाई साहब, भाई एक बार टाइम देखिए क्या टाइम होगा।
पाँच बजे।
तो भाई साहब किसी भाई के रिप्लाई ना हुए हों उसके लिए मैं क्षमा चाहूँगा, मेरा टाइम हो चुका है। कुछ भाई साहब नहीं आए, मैं उन्हें स्पेशली खोज रहा था, उनके मुझे सवालों के जवाब देने थे, मुझे कॉल्स आ रहे थे। पर चलो आप लोगों से मिलके बहुत अच्छा लगा। और भाई साहब किसी मेरी बात किसी को गलत लगी हो तो मैं उसके लिए भी क्षमा चाहूँगा। लेकिन फिर एक बार मैं कह देना चाहता हूँ, ये डायरेक्ट वॉलीबॉल जो है आज ही आपको सुनने में थोड़ी सी तकलीफ हो रही है। हमारे नीरज भाई ने एक क्वेश्चन मुझसे अलग ही किया था फ़ोन पे, कह रहे भाई साहब आप कुछ ग्राउंड पे करके दिखाएंगे तभी तो हम कुछ मानेंगे। भाई साहब इंतज़ार करो, जो जिसके मन में एक क्वेश्चन है ना, मैं स्पेशली बोल देना चाहता हूँ, इंतज़ार करो, अभी आप थोड़ा इंतज़ार करो। अगर लॉकडाउन नहीं होता तो शायद हो सकता था कि आपके इंतज़ार की घड़ी ख़त्म हो चुकी होती। मैं ये नहीं कह रहा कि इस गेम को मान्यता मिल जाएगी, ये हो जाएगी, ये हो, लेकिन जो लोग हम कर रहे हैं डायरेक्ट वॉलीबॉल के लिए वो सब कुछ आपके सामने होता। लेकिन इस दुख की घड़ी बोलेंगे हम तो, जो महामारी जो हुई है, लेकिन हमारे देश में तो इतना नुकसान नहीं है। लेकिन जैसे ही लॉकडाउन ख़त्म होता है, डायरेक्ट वॉलीबॉल की प्रक्रिया अभी भी लॉकडाउन के अंदर भी शुरू है, और वो लॉकडाउन ख़त्म होने के साथ साथ ही आपके सामने आ जाएगी। और कोई भी भाई अपने दिल में ये ना रखे कि जी ये चीज़ नहीं हुई। हमारे कुछ खिलाड़ी कह रहे थे जी सिलेक्शन कैसे हो गया, आप लोग कैसे ये हो गया, बहुत सारे क्वेश्चन थे, मैं उनके क्वेश्चन के जवाब दे दूंगा कि जो सिलेक्शन होंगे वो खिलाड़ी के खेल के बेसिस पे होंगे और हर जगह सूचना पहुंचाई जाएगी सोशल नेटवर्किंग के जरिए, या फ़ोन के ज़रिए, जैसा भी कैंप लगेंगे हमारे सेलेक्टर सेलेक्ट प्लेयर सेलेक्ट करेंगे, ऐसी कोई बात नहीं है। और जो इस खेलने के योग्य होंगे वो ही खिलाड़ी खेलेंगे। ये बात मैं आपसे कह देना चाहता हूँ, बहुतों के दिमाग में घूम रही है, कुछ उन्हें पता नहीं जग्गा भाई कैसे खेली है, विपिन चहल जी कैसे खेली है, लेकिन जो खिलाड़ी खेलने लायक हैं वो खिलाड़ी इंडिया टीम में जरूर खेलेंगे। राम राम भाइयों, अगर मेरी भाई किसी बात का बुरा मत मानना, अगर किसी भाई के कोई सवाल का आंसर रह गए तो नेक्स्ट टाइम फिर आपसे रूबरू होंगे, कभी मिल-, मौका मिलेगा तो फिर ज़रूर मुलाकात होगी। राम राम जी।